बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Sports Yaari में। कॉमनवेल्थ गेम की अपडेट के साथ जुड़ चुका हूं। आज दसवां दिन है और ये गेम्स भी समाप्ति की ओर है, लेकिन जो हमारी मेडल तालिका है उसमें हम लगातार ऊपर बढ़ते जा रहे हैं। और आज कौन-कौन से इवेंट खेले जाएंगे, कब कब खेले जाएंगे, कहां कहां पर हम गोल्ड जीत सकते हैं, इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी अगर हम बात करें उससे पहले आज के इवेंट की जानकारी देने से पहले जरा आपको कल ले चलते हैं, जहां पर जिस तरीके से हमने देखा कि फिर से हमें गोल्ड की जिस तरीके से रेसलिंग में हैट्रिक लगी, उसके बाद लगातार हम पॉइंट्स टेबल में भी ऊपर उठे। तो वहां पर रेसलिंग में जिस तरीके से कल रवि दहिया ने गोल्ड जीता शानदार तरीके से, इसके अलावा विनेश फोगाट ने तो श्रीलंका के पहलवान को जिस तरीके से चित किया कि तकरीबन एक मिनट के अंदर उन्होंने भी अपना मुकाबला जीत लिया। इसके अलावा हम बात करें तो नवीन कुमार ने भी रेसलिंग में गोल्ड जीता। बाकी देर रात के अगर हम मुकाबलों की बात करें, क्योंकि दिन के मुकाबले चले ठीक है, अगर आपने वहां तक जानकारी आपको हासिल हो चुकी होगी Sports Yaari के माध्यम से भी, हमने लगातार रात में भी आपको अपडेट दिया था। जैसे कि भवीना पटेल ने एक बार फिर से कमाल किया है पैरा टेबल टेनिस में, उन्होंने जिस तरीके से गोल्ड मेडल वहां पर भी जीता। और भवीना के बारे में हम लोग लगातार बात कर रहे थे कि उन्होंने चाहे वो ओलंपिक की बात हो, वो लगातार अच्छा करती आई हैं, उनसे मेडल की उम्मीद भी थी। तो यहाँ पर उन्होंने जिस तरीके से पैरा टेबल टेनिस में गोल्ड जीतकर कल के दिन की अगर हम बात करें तो हमारा ये चौथा मेडल था, गोल्ड मेडल की बात करें तो ये वहां पर हमने कमाल किया। बाकी अगर हम बात करें बॉक्सर की, तो हमने जिस तरीके से कल हमारे लिए पूरा दिन अच्छा गया था बॉक्सिंग के मामले में, हमने फाइनल के लिए कहीं क्वालिफाई किया था, कुछ मुकाबलों में ब्रॉन्ज से भी संतोष करना पड़ा था। लेकिन अगर हम बात करें सागर की, जो देर रात मुकाबला खेला गया, सागर ने वहां पर 92 केजी कैटेगरी में जीत हासिल कर फाइनल का टिकट कटा लिया और उम्मीद करेंगे कि एक और गोल्ड मेडल हमारी झोली में आए बॉक्सिंग के जरिए, क्योंकि ऑलरेडी हमारे तीन जो बॉक्सर हैं वो फाइनल में पहुंच चुके हैं। उसकी जानकारी आपको हम इस वीडियो में आगे देंगे कि उनके कब कब मुकाबले खेले जाएंगे। बाकी अगर हम बात करें जिस तरीके से कल सुबह की शुरुआत हुई थी, गेम इवेंट्स की शुरुआत हुई थी, लॉन बॉल्स में हमने कमाल किया, वहां पर हमने इंग्लैंड को हराया और ये कहीं ना कहीं हमारे लिए लॉन बॉल्स की हम जो लगातार बात करते हैं, आज चलिए इवेंट नहीं है उसका, वरना हर दिन हम देखते थे कि दिन की शुरुआत लॉन बॉल से ही होती थी, पर आज इवेंट नहीं है उसका। इसके अलावा लॉन बॉल्स में हमने मेंस में देखा विमेंस टीम हमारी कमाल की, वहाँ पर हमने गोल्ड जीता, यहाँ पर भी कमाल हुआ, इंग्लैंड को हराकर हमारी टीम ने यहाँ पर भी मेडल जीता। इसके अलावा हमने देखा कि कल अविनाश साबले ने स्टीपल चेस में जिस तरीके से सिल्वर हासिल किया, प्रियंका गोस्वामी जिन्होंने 10,000 मीटर पैदल चाल में उन्होंने मेडल जीता। तो ये कुछ कल के वो इवेंट्स है जहाँ पर हमने कामयाबी हासिल की। Badminton में हमारी टीम ने अच्छा Badminton में हमारी टीम ने अच्छा किया, हम वहाँ से भी आगे बढ़ें और फाइनल का सफ़र हमने किया। हाँ, थोड़ा बहुत अगर निराशा वाली बात है तो लगातार आप सभी लोग कमेंट भी कर रहे थे, जिसको लेकर मनिका बत्रा को लेकर, वो टेबल टेनिस में कहीं ना कहीं उन्होंने निराश किया, जितनी उनसे उम्मीदें थी उस लिहाज से नहीं हो पाया। उन्होंने सिंगल्स हो या डबल्स, हर मुकाबलों में उन्हें हार मिली। ऐसे उम्मीद करेंगे कि अगली बार जब इस तरीके के कंपटीशन हो तो और बेहतर करते हुए आएँ, क्योंकि लगातार उनके बारे में जितनी बातें होती हैं पर पिछले कुछ समय से उनका प्रदर्शन उस उस लिहाज से बेहतर नहीं रहा है। तो आज के इवेंट्स की बात करें, आज के इवेंट से पहले एक बार आपको जानकारी दे देते, कल का जो सारे गेम हुए, ब्रॉन्ज मिला, गोल्ड मिला, उसके बाद पॉइंट्स टेबल में हम पांचवें स्थान पर पहुंच चुके हैं। हमारे पास तेरह गोल्ड मेडल है। इसके साथ टोटल अगर देखा जाए तो हम 40 हमारे टोटल मेडल हो चुके हैं और हम इस समय पांचवें स्थान पर। हमसे अगर हम ऊपर की बात करें तो हमसे ऊपर न्यूजीलैंड है जिसके सत्रह गोल्ड मेडल है, यानी कि हम उम्मीद करेंगे आज हम और बेहतर करके न्यूजीलैंड को पीछे छोड़ें। तो ये आ, मेडल्स के अपडेट थे। बाकी अगर आज के इवेंट्स की बात करें तो अब आपको स्क्रीन पर दिखाते हैं कि आज कौन कौन से इवेंट खेले जाएंगे और वहां पर हमारे चांसेस क्या क्या हैं। तो देखिए, शुरुआत अगर करते हैं कि Hockey से हमारी शुरुआत होगी। विमेंस टीम ब्रॉन्ज मेडल के लिए यहाँ पर अपना मुकाबला खेलेगी न्यूजीलैंड के साथ और हमने देखा था ऑस्ट्रेलिया के वाले मुकाबले हमें हार मिली और उम्मीद करेंगे कि यहाँ पर हम जीत कर ब्रॉन्ज मेडल यहाँ पर विमेंस टीम खत्म करे अपने सफ़र को। और क्योंकि वो वाली घटना जो थी, सारी चीज़ें हुई थी ऑस्ट्रेलिया वाले, उसको हम फिर से याद तो नहीं करना चाहते क्योंकि वहाँ पर हमने ज़बरदस्त खेल खेला था। तो यहाँ पर आप देखिए मुकाबला जो Hockey का, यहाँ से न्यूजीलैंड के साथ मुकाबला डेढ़ बजे से ये मुकाबला शुरू होगा। तो उसकी पूरी जानकारी आपको लगातार Sports Yaari पर मिलती रहेगी। बाकी के अगर हम मुकाबलों की बात करें तो आप देखिए Badminton के मुकाबले शुरू होंगे, जहां पर हमारी सबसे ज़्यादा उम्मीद भी है क्योंकि रेसलिंग के मुकाबले समाप्त हो चुके हैं और जिस तरीके से वेट लिफ्टिंग के मुकाबले भी समाप्त हो चुके हैं और उन दोनों में हमने बहुत बेहतर किया। अब जो उम्मीदें बचती हैं Badminton से और बॉक्सिंग से कि यहाँ पर हम लगातार मेडल हासिल करें। तो Badminton के मुकाबले दो बजे से शुरू होंगे। वीमेन सिंगल में PV Sindhu का मुकाबला होगा। ये दो बजे के, ये दो दो के बीच के बीच के मुकाबले हैं, वो उसके बीच में खेला जाएगा। तो उम्मीद करेंगे कि PV Sindhu सिंगल्स मुकाबले में बेहतर करे। यहाँ पर जो गोल्ड इनसे उम्मीद है और उम्मीद करेंगे कि ये फाइनल में पहुंचकर ये गोल्ड लाएं। इसके अलावा आप देखिए जो दूसरा मुकाबला रहेगा Badminton का, तीन बज के दस मिनट पर खेला जाएगा। यहाँ पर आपको Lakshya Sen दिखेंगे जो ज़बरदस्त फॉर्म में अभी तक लगातार जितने मुकाबले इस कॉमनवेल्थ गेम में उन्होंने खेले सब में उन्होंने जीत हासिल की। उससे पिछले अगर हम बात करें तो लगातार वो अच्छे फॉर्म में भी थॉमस कप की जीत में इनका बहुत बेहतरीन योगदान था। तो यहाँ पर अच्छे फॉर्म में है Lakshya Sen भी। आ, इसके अलावा अगर हम बात करें जो मैन सिंगल में Kidambi Srikanth से भी उम्मीदें होंगी क्योंकि ये भी टॉप शटलर की लिस्ट में आते हैं और उम्मीद करेंगे कि श्रीकांत का जो अनुभव है इस सेमीफाइनल में काम आए और ये भी यहाँ से फाइनल के लिए अपना टिकट कटाएं। इसके अलावा अगर हम बात करें Women's Doubles Semifinal में चार बजे ये मुकाबला खेला जाएगा, जहां पर आपको Gayatri Gopichand और Jolly Tressa की जो जोड़ी दिखेगी। उम्मीद करेंगे ये भी इनका सफ़र आगे बढ़े और ये भी यहाँ से मेडल की जो हमारी पूरी ख्वाहिश है उसको कंप्लीट करें। चार बज के पचास मिनट पर मेंस डबल्स में आप देखिए सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की ये जोड़ी आपको देखेगी जो इंडिया के हिसाब से अगर देखें तो सबसे ज़बरदस्त जोड़ी और लगातार अच्छा करते हैं। पर हाँ, टीम इवेंट गेम में हमें जरूर निराशा मिली थी, पर इन सारे खिलाड़ियों को उससे उभर कर यहाँ पर इंडिविजुअल गेम में बेहतर करते हुए ये मुकाबले को जीतना होगा। और उम्मीद करेंगे कि ये जो पांच मुकाबले इनमें से अगर हमें पांचों में गोल्ड मिल जाता तो हमारे लिए ये ज़बरदस्त खबर होगी। इसके अलावा अगर हम आगे के इवेंट की बात करें तो जो Athletics की बात करें, यहाँ पर आप देखिए इसके बाद दो बज के पैंतालीस मिनट से ये इवेंट शुरू होंगे, जहाँ पर Men's Triple Jump Final में आपको भारत के अब्दुल्ला दिखेंगे। इसके अलावा इसके अलावा अगर आप देखें तो Eldhose Paul दिखेंगे, प्रवीण भी आपको नजर आएंगे। ये जो जंप के मुकाबले हैं यहाँ पर ट्रिपल जंप फाइनल के, ये आपको दो बज के पैंतालीस मिनट पर आपको ये दिखेंगे। इसके बाद की जो हम बात करें मेंस के दस हज़ार मीटर रेस वॉक फाइनल में आपको भारत के अमित और संदीप कुमार दिखेंगे। तीन बज के पचास मिनट पर यह मुकाबला खेला जाएगा। और हमने जैसे आपको बताया कल प्रियंका गोस्वामी ने जिस तरीके से बेहतरीन दस हज़ार मीटर जो वॉक थी वहां पर उन्होंने जिस तरीके से मेडल जीता था, तो उम्मीद करेंगे यहां से भी मेडल आए। और इसके आगे की अगर बात करें वीमेंस जेवलिन थ्रो का फाइनल मुकाबला शिल्पा रानी और अन्नू रानी यहाँ पर भारत की तरफ से आपको दिखाई पड़ेंगे। चार बज के तीन मिनट पर यह मुकाबला खेला जाएगा। तो यहाँ पर भी उम्मीद करेंगे कि हम बेहतर करें, मेडल जीते। वीमेंस के फोर हंड्रेड फोर गुणे हंड्रेड मीटर रिले फाइनल में आपको दूती चंद दिखेंगे, हिमा दास और भारत की सरबानी ज्योति। ये मुकाबला पाँच बज के चौवन मिनट से शुरू होगा। ये सारे इवेंट लगातार चलते रहेंगे। तो यहाँ पर भी हम उम्मीद रहेगी कि Athletics में भी हम बेहतर करें। मेंस जेवलिन थ्रो के फाइनल में बार बार लोग सवाल कर रहे थे कि इस बार नीरज चोपड़ा नहीं है तो किससे उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं जेवलिन में, कौन हमारे लिए मेडल लाएगा। तो कहीं ना कहीं जो नज़रें हैं रोहित यादव पर हैं, क्योंकि वर्ल्ड Athletics में भी हमने हाल ही में उनको देखा था, वहाँ पर वो जिस तरीके से उन्होंने अच्छे थ्रो किए थे, हाँ उन्होंने मेडल तो ज़रूर नहीं मिला, पर हाँ कहीं ना कहीं वो सुर्खियों में ज़रूर आया था जो उनका प्रदर्शन था। तो उम्मीद करेंगे कि जेवलिन में रोहित यादव इस बार हमारे लिए वो काम करें जो हमने लगातार उम्मीद नीरज चोपड़ा से की है। तो उम्मीद देखते हैं कि किस तरीके से उनका प्रदर्शन रहता है। इसके अलावा बाकी जो मेंस का फाइनल रिले होगा वहां पर भी हम देखें एक मुकाबला रात को एक बजे के आसपास खेला जाएगा। बाकी के अगर हम देखें, आप नीचे देख रहे होंगे मेंस फोर गुणे फोर हंड्रेड मीटर में रिले फाइनल में ये मुकाबला कल की डेट में यानी कि रात बारह बजे के बाद खेला जाएगा। तो इसकी भी पूरी आपको अपडेट मिलती रहेगी। लेकिन इसके बाद के जो मुकाबले हैं, Athletics इवेंट कंप्लीट होगा। बाकी अगर हम बात करें तो कंप्लीट के बीच में ही जो मुकाबले चल रहे होंगे, बाकी जिस पे सबकी नज़र होंगी बॉक्सिंग की अगर हम बात करें तो वहां पर हमें आ, उम्मीद करेंगे कि जितने मुकाबले हैं सभी में हमें गोल्ड ही मिले, क्योंकि यहाँ पर हमारे सारे खिलाड़ियों ने ज़बरदस्त किया। आप देखिए यहाँ पर विमेंस के जो नीतू का मुकाबला है, ये मुकाबला विमेंस मिनिमम वेट फाइनल मुकाबले में नीतू जिस तरीके से इनका सफ़र रहा है, हमने लगातार सारे खिलाड़ियों की बात की, चाहे आप देखिए लवलीना की बहुत बात हुई, वो बाहर हो गई, निखत बहुत अच्छा करती आई, वो भी फाइनल में है, लेकिन नीतू ने जिस तरीके से अपने मुकाबले जीता, शुरुआत से उतनी चर्चा नहीं हुई उस खिलाड़ी की, लेकिन उन्होंने ज़बरदस्त तरीके से अपने मुकाबले जीते और फाइनल में सफ़र तय किया। और उम्मीद करेंगे कि हर दिन की तरह जब जब इनका पहला बॉक्सिंग के हमने देखा है कि इनके जब जब मुकाबले हुए हैं सबसे पहले रहे भारतीय खिलाड़ियों में, और हर दिन उन्होंने जैसे कि इनके वेट कैटेगरी के अनुसार उन्होंने हर दिन जीत हासिल के साथ एक अच्छी खबर दी है। उम्मीद करेंगे कि तीन बजे से उनका मुकाबला खेला जाएगा और यहाँ से हमें गोल्ड की जो शुरुआत है वो यहीं से हो जाए। तो ये वीमेंस अगर हम बात करें बॉक्सिंग में, यहाँ पर आपको दिखेंगी नीतू, और बाकी ये मुकाबला तीन बजे खेला जाएगा। और बाकी इसके बाद का जो मुकाबला अमित पंघल आपको दिखेंगे, ये मुकाबला भी तीन बजे होगा। अमित ने जिस तरीके से अभी तक इनका भी सफर रहा है, उम्मीद करेंगे कि अमित हमारे लिए गोल्ड लेकर आए। और आज तो हमें बॉक्सिंग से तो उम्मीद है ही। nikhat zareen के बाद, इनके बाद जो मुकाबला होगा वो है nikhat zareen का, जिनको लेकर सबसे ज़्यादा नज़रें nikhat zareen से उम्मीदें। जैसे हमने बात करते हैं हम लोग रेसलिंग में कि वहाँ पर हो गई वीनस फोगाट, साक्षी मलिक, उसी तरीके से उम्मीद हमारी निखत पर भी है। ये मुकाबला सात बजे से खेला जाएगा। तो आपको सारी जानकारी लेकर Sports Yaari पर हम जुड़ते रहेंगे आपके लिए। आप लगातार Sports Yaari को साथ जुड़े रहिएगा। बाकी अगर जो अगला मुकाबला सागर अहलावत, जो आज अगर हम बात करें जो रात बारह के बाद इनका मुकाबला था, वहाँ पर उन्होंने जिस तरीके से जीत कर फाइनल का टिकट कटाया, तो इनका भी मुकाबला आज होगा, वो भी रात को एक बजे ही खेला जाएगा। तो यहाँ पर भी गोल्ड के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे। ये मुकाबला जो होगा बारह के बाद, यानी कि मंडे कल के डेट में लग जाएगा। तो उम्मीद करेंगे यहाँ से बॉक्सिंग के चार मेडल हमें गोल्ड मिले तो बहुत बेहतर रहेगा। बाकी इसके अगर हम बात के मुकाबलों की बात करें तो टेबल टेनिस के मुकाबले और पैरा टेबल टेनिस के मुकाबले खेले जाएंगे। टेबल टेनिस पे आप देखिए ये भी मुकाबले साढ़े तीन बजे से शुरुआत हो जाएंगे। यहाँ पर वीमेन सिंगल के ब्रॉन्ज मेडल मुकाबले में आपको श्रीजा अकुला दिखेंगे, जिन्होंने अच्छा किया अभी तक, चाहे वो उस मुकाबले की लगातार बात होती है जिसमें उन्होंने तीन एक से शायद वेल्स के खिलाड़ी के साथ उन्होंने ज़बरदस्त वापसी की थी तीन एक से उस मुकाबले में। उसके अलावा इन्होंने अगले मुकाबले में भी कुछ इसी तरीके से वापसी की थी। तो ये लगातार हमने बहुत चर्चा की बाकी खिलाड़ियों की, मनिका बत्रा था जैसे तमाम प्लेयर्स की, लेकिन श्रीजा की भी दास देनी होगी जिस तरीके से इनका सफर रहा, जिस तरीके से उन्होंने अपने मुकाबले जीते हैं। तो इनसे बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि ब्रॉन्ज मेडल का जो मुकाबला यहाँ पर ब्रॉन्ज जीते, इनका मुकाबला साढ़े तीन बजे खेला जाएगा। बाकी अगर हम बात करें जो दूसरे मुकाबले की, यहाँ पर आप देखिए जिस तरीके से मेंस डबल्स गोल्ड मेडल मैच है, यहाँ पर भारत के अचिंता शरद कमल और होंगे इनके साथ होंगे जो जी साथियान, छः बजकर पंद्रह मिनट का गोल्ड मेडल मुकाबला है। और आप देखिए जिस तरीके से शरद कमल भारत के सबसे अनुभवी खिलाड़ियों में से एक है, तो उम्मीद करेंगे यहाँ से भी टेबल टेनिस से भी आपको गोल्ड मिले। मेन सिंगल में भी आपको शरद कमल का मुकाबला Semifinal वन में उम्मीद रहेगी वो भी यहाँ से आगे बढ़ें। ये भी मुकाबला छः सवा छः के बाद ही खेला जाएगा। बाकी के जो दो मुकाबले हैं मेन सिंगल Semifinal टू में साथियान दिखेंगे। बाकी जो डबल्स का मुकाबला है, गोल्ड मेडल का मैच है, ये देखिए ये सवा बारह बजे मुकाबला होगा, ये कल के डेट में होगा। यहाँ पर आपको भारत की जो सबसे बेस्ट जोड़ी है शरद कमल की और सृजा अंकुला की, ये गोल्ड मेडल मुकाबला रहेगा। तो यहाँ पर भी नजरें होंगी आपके साथ, अपडेट लेकर जुड़ते रहेंगे। बाकी इसके बाद का जो मुकाबला है उस पर तो सबकी नजरें रहेंगी ही, क्योंकि वहां पर आप देखिए क्रिकेट का मुकाबला भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल मुकाबला, ये दिखेगा। आप देखिए जिस तरीके से साढ़े नौ बजे मुकाबला खेला जाएगा और हमने जिस तरीके से कल बर्मिंघम में इंग्लैंड को हराकर ये फाइनल का हमने टिकट कटा, जिस तरीके से जीत थी, कहीं ना कहीं हमें उम्मीद है कि आप पीछे तस्वीर भी देख सकते हैं, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया को आज हराना है, तो ये उम्मीद करेंगे कि हम यहाँ पर जीत हासिल करें, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम जाहिर सी बात है इस फॉर्मेट की सबसे दबंग टीम के हैं, तो सबसे दबंग टीम है। लेकिन हमारा जो ये सफ़र रहा है, अगर हम बात करें चाहे वो ऑस्ट्रेलिया के साथ जो पहला मुकाबला था, जिस तरीके से हमने एक सौ उनको जिस तरीके से कहीं ना कहीं बैकफुट पर ढकेला था, रेणुका ने जो गेंदबाजी की थी, तो उम्मीद हमारी अभी कहें तो ज़बरदस्त फॉर्म में है और उम्मीद भी हमारी यही रहेगी कि आज हम ऑस्ट्रेलिया को हराएंगे और फाइनल में हम गोल्ड जीतेंगे। क्योंकि इससे पहले आप देखिए खिलाड़ी की मंदाना अच्छे फॉर्म में है, इसके अलावा हम देखें जमीमा भी अच्छी पारियाँ खेल रही हैं, गेंदबाजी में भी दीप्ति अच्छा कर रही है, बाकी रेणुका तो खतरनाक फॉर्म में है। तो उम्मीद करेंगे कि आज हम ऑस्ट्रेलिया को हराकर गोल्ड जीते हैं, जो कि सफ़र ये कहना थोड़ा मुश्किल रहता है कि भाई ऑस्ट्रेलिया तगड़ी टीम है तो उनसे हम जीत नहीं पाएंगे, लेकिन इंग्लैंड भी तगड़ी टीम थी और हमने कल इंग्लैंड को हराया बर्मिंघम में, जहां उनके तमाम दर्शक बैठे हुए थे, उन्हीं के घर में उन्हीं के बीच में उनको मात दी थी। तो उम्मीद करेंगे कि आज हम ऑस्ट्रेलिया को हराएंगे, यहाँ पर गोल्ड मेडल जीतेंगे। बाकी इसके बाद का जो मुकाबला, एक और मुकाबला अगर हम दिखाएं आपको, तो यहाँ पर आ, स्क्वॉश का मुकाबला खेला जाएगा। ये साढ़े दस बजे मुकाबला, ये ब्रॉन्ज मेडल के लिए, जहां पर आपको दीपिका पल्लिकल और सौरभ घोषाल, ये भारत की बेस्ट जोड़ी कहें तो बेस्ट जोड़ी है, और उम्मीद करेंगे कि वहां से ये लोग भी ब्रॉन्ज मेडल लेकर वापस लौटे। तो ये आज के इवेंट थे जहां पर सबकी नजरें तो बहुत ज़्यादा होंगी। अगर हम बात करें तो बॉक्सिंग के मुकाबलों पर जहां हमें तकरीबन तकरीबन चार गोल्ड मेडल मिल सकते हैं। स्क्वॉश के मुकाबले के हमने आपको बताया है कि यहाँ ब्रॉन्ज मेडल की पूरी दावेदारी है। क्रिकेट पे नज़र रहेंगी क्योंकि वहां पर भारत गोल्ड मेडल के लिए फाइट कर रहा होगा ऑस्ट्रेलिया के साथ। बाकी नज़र तो रहेगी Hockey के मुकाबले पर भी, क्योंकि वहां पर भारत चाहेगा कि वो अपने सफ़र को ब्रॉन्ज के साथ ख़त्म करे, न्यूजीलैंड के साथ ये मुकाबला रहेगा। तो ये आज के इवेंट्स की अपडेट थी, कल की भी हमने आपको जानकारी दी कल क्या क्या हुआ था। बाकी आपको क्या लगता है कि आज कौन कौन से इवेंट में भारत को मेडल अच्छे खासे मिल सकते हैं और साथ ही किस खिलाड़ी पर आपकी खास तौर पर नजर रहेगी। बाकी टाइम हमने आपको बता दिया, अपने अपने हिसाब से समय निकाल के अपने अपने जो फेवरेट गेम है उसके लिए आप जरूर जुड़िएगा। बाकी आपको हमारी कॉमनवेल्थ की कवरेज कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो उस पेज को लाइक करें। साथ ही अगर आपने अभी तक Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ Sports Yaari को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।